दिवाली या दीपावली रोशनी का त्योहार है। यह हिंदू धर्म के प्रमुख त्योहारों में से एक है। दीपोत्सव का यह पर्व पूरे पाँच दिनों तक चलता है, जिसकी शुरुआत धनतेरस से होती है। इस दिन धन्वंतरी देव, लक्ष्मी जी और कुबेर महाराज की पूजा अर्चना की जाती है। साथ ही किसी भी वस्तु की खरीदारी के लिए यह दिन उत्तम माना जाता है। लोग इस दिन बर्तनों की खरीदारी के अलावा सोने चांदी की चीजें भी खरीदते हैं। तिथि। इस साल यह तिथि 10 नवंबर को दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट से शुरू हो रही है। इस तिथि का समापन अगले दिन 11 नवंबर की दोपहर शून्य एक बजकर सत्तावन मिनट पर होगा। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन धनतेरस मनाई जाती है। dhanteras 2023 Puja Muhurat. पूजा का शुभ मुहूर्त शाम शून्य पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से रात शून्य सात बजकर सैंतालीस मिनट तक है। खरीदारी का शुभ मुहूर्त। धनतेरस पर सोना चांदी और बर्तन खरीदना शुभ माना जाता है। सोना और चांदी खरीदने का सबसे शुभ समय दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट से 11 नवंबर 2023 की सुबह छह बजकर चालीस मिनट के बीच है और 11 नवंबर को सुबह शून्य छह बजकर चालीस मिनट से दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट के बीच सामान खरीद सकते हैं। dhanteras 2023 की पूजा विधि। कुबेर देवता को सफेद मिष्ठान और धन्वंतरी देव को पीले मिष्ठान का भोग प्रदान करें। पूजा के दौरान ह्रीं कुबेराय नमः मंत्र का जप करते रहें। भगवान धन्वंतरी को प्रसन्न करने के लिए इस दिन धन्वंतरी स्तोत्र का पाठ अवश्य करें। धनतेरस के दिन शाम के समय यानी प्रदोष काल के दौरान उत्तर की ओर कुबेर और धन्वंतरी देव की प्रतिमा स्थापित करें। साथ ही मां लक्ष्मी और गणेश जी की भी मूर्ति या तस्वीर स्थापित करें। फिर दीपक प्रज्वलित करें और पूजा का आरंभ करें। सभी देवताओं को तिलक लगाएं। इसके बाद पुष्प, फल और अन्य आहारिक प्रसाद को चढ़ाएं। धनतेरस का महत्व। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन भगवान धन्वंतरी अपने हाथों में अमृत का कलश लेकर प्रकट हुए थे, इसलिए इस दिन उनका पूजन किया जाता है। इस दिन विधि पूर्वक पूजा करने से घर में धन की कमी नहीं होती है। स्टोरी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर जरूर करें। जय माता दी।